हेलो एब्रिवन मैं मितुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छी होंगे आने वाले एक्जाम के point of view से अगर आप देखोगे तो previous question paper आगर आप उठा कर देखोगे तो आपको एक pattern जो है दिखाई पड़ेगा वो pattern क्या है हर बार census 2011 याने की जनकरना भारत की जनकरना 2011 में जो कराई गई है उससे हर examination में एक नाई question आप से पूछा जाता है तो आज हम rapid में जल्दी जल्दी जो है जितने भी question को समेट सकते हैं इस चोटे से session में उसे देखने की कोसिज करेंगे समझाने की कोसिज करेंगे और खुद भी समझने की कोसिज करेंगे तो चोड़िए very first question के साथ इसकी शुरुआत करते हैं ज्यादा वक्त आप नहीं लेंगे पहला question आपके सामने यहाँ पर यह देखो क्या है भारत में पहली बार जनगन्ना कव होई थी आपको वो date बताना है तो देखिए भारत में पहली बार जनगन्ना 1872 में कराई गई थी ठीक है यह पहली बार जनगन्ना कराई गई थी किस के समय में तो देखिए अगला question ठीक उसी पे है किस अंग्रेज जो है सासन उसके सासनकाल में ये कारेकाल में ये काम किया गया था तो देखिए लॉड मेयोग के सासनकाल में ये जन गन्ना कराए गए थी तो option C का क्या होगा सही जबाब हो जाएगा explanation नहीं करेंगे सिर्फ one liner आज देखते जाएंगे समय कम है examination के point of view से ये सारे question कर लिजे अब नीचे जो है ना comment section में आपको बताना है मैं total जितने भी question बनाऊंगा उसमें से आपके कितने number आए हैं इमानदारी से जो है आप नीचे comment करके जरूर लिखिएगा एक और बात अग अगले बार आपको क्या करना है न अगले बार फिर से एक बार वीडियो देख लो और answer करते जाओ आप और अगले बार क्या कर लेना है अगले बार देखो कि हाँ आपकी improvement हुई है ranking में या नहीं नमर आप ज्यादा ला पारे हो या नहीं अगर improvement हो गई है ठीक है वीडियो जनगन्ना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी है population पूछा गया है भारत की population क्या है 2011 के अनुसार तो देखिए 121 कडोर जो है भारत की जनसंख्या थी अब भी as of now अगर आप देखोगे तो 142 कडोर जो है दिखेगा but अभी तक जनगन्ना fresh जनगन्ना नहीं कराए गई है तो कोई भी आकड़ा जो है सटिक तो हो ही नहीं सकता है तो फिलाल इसका जो answer होगा वो जाएगा option number D यह official जो है आकड़ा है चलिए अगले question के और हम लोग बढ़ते है question number 4 simple such question है 2011 की जनगन्ना के अनुसार बिस्व की कुल जनसंख्या में भागिदारी भारतियों की कितनी ह यानि कि total जनसंख्या में हम लोगों की population कितनी percentage है इसका सही जवाब जाएगा 17.5, 17.5% is the correct answer, option देख लेते हैं हम लोग, option B आपका जो है सही जवाब हो जाएगा, चलिए अगले question के और हम लोग बढ़ते हैं, next question आपके सामने ये रहा, 2011 की जनगन्ना स्वतंतरता प्राप् जो है, 10 साल से जाथा, बट अभी जो है, अभी के हिसाब से कितनी ये जनगन्ना हो चुकी है, तो इसका जवाब देखिए 7, यानि कि कहा है, option C, C के साथ आपको जाना था, चलिए अगले question के और हम लोग बढ़ते हैं, और by the way, जनगन्ना जो है, देखो ये question ही आ गया, मैं जनगन्ना भारत की होती है, अगले सवाल के और में लोग बढ़ेंगे, next question is, 2011 की जनगन्ना के अनुसार, किस राज की अबादी सबसे अधिक है, जो सबसे ज़्यादा population है, कहां की है, तो सबसे पहले दखिए, number one पे कौन है, आपको मिलेगा, UP जो है, number one पे आपको देखने बिहार is the right answer, तो फिलाल यहाँ पे सबसे ज़्यादा जनगन्ना पूछी गई है, तो C, उत्तर परदेश के साथ आपको जाना था, चलिए हम लोग अगले question के और रोज जाएंगे, अगला question देखिए क्या है, जनसंख्या के आकार की दिरिष्टी से भारत का सबसे छोटा र जनसंख्या वाला जगा है, अगले question के और रोज बढ़ेंगे, next question आपके सामने ये रहा, question क्या है देखिए, ये पूछा गया है, कि 2011 की जनगन्ना के अनुसार, उत्तर परदेश की जनसंख्या, भारत की कुल जनसंख्या की कितनी परतिसत थी, तो देखिए, इसका सही जव जनसंख्या घनत वाला जो राज है, उस राज का नाम क्या है, तो देखिए, बिहार, अब देखिए, जनसंख्या घनत का मतलब हो गया, कि जो population है, बहुत, एक कम एरिया में, एक वर्ग, स्क्वाइर मेटर में, कितने लोग राते हैं, तो सबसे अधिक लोग जो है, आपको जो है, यहां पे हैं, तो उसी अनुसार से जो है, एक हजार जो है, लोगों के अधार पे जो है, इसे देखा जाता है, सेक्स देखा जाता है, तो देखिए, एक हजार पुरसों के, एक हमारे यहां जो है, महिलाओं की संख्या कम है, तो हम लोग उल्टा जो है, इसे देखत करके बताईएगा मैं देखना चाहता हूं कि इतने लोग को सच मुछ में पता है 2011 की जन गन्ना के अनुसार ग्रामीन जनसंख्या सबसे अधिक किस राजम है यानि कि सबसे तदा गाउ में रहने वाले लोग जो है आपको कहां मिलेंगे तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा हिमाचल परदेश हिमाचल परदेश इसका सही जवाब है और देखिए अगर मैं भारत की बात करो इंडिया की बात करो तो इंडिया में जो 68.8% है वो आपको मिलेगा कहां पे देखने के लिए ये भिलेज में गाउं में आपको जो है लोग रहते हुए दिखाई पड़ेंगे और 31.2 जो जनसंख्या है वो आपको टाउन में सहरों में जो है देखते हुए आप देख सकते हुए उन जनसंख्या को आगे बढ़ेंगे question number next है देखे क्या पूछा गया है 2011 की जनकन्ना कैनुसार भारत की कुल जनसंख्या नगरिय यानि कि सहरों में रहने वाली जनसंख्या कितनी है मैंने अभी आपको बताया 31.2 परसेंट जो है कहां पे रहते हैं सहरों में रहते हैं और मैं ग्रामों की यानि की विलेज के गर ब पूचित जनजाती ST सेट्टूल ट्राइब की संख्या सबसे ज़्यादा है तो ये जो है आपको मध्यपर्देश में देखनो को मिलेगा सबसे ज़्यादा कहा मिलेगा मध्यपर्देश में ऑप्सन D इसका सही जवाब हो जाएगा नेक्ट कोशन की और हम लोग बढ़ते हैं भारत में प्रभावीत साक्छरता दर की गन्ना कैसे की जाती है सबसे ज़्यादा जो साक्छरता दर को गिनने का सिधा सिधा तरीका साथ साल के उम्र से जो उपर की जन्न संख्या है वो पढ़ ही लिखी है या नहीं इससे हम लोग जो है इसकी गन्ना करते हैं डी आपका सही जबाब होगा आगे बढ़ते हैं नेश कोशन की ओर 2011 में देश के निमलिकी तराज्यों में किसमे साक्षरता दर सबसे कम थी सबसे कम साक्षर वाला यानि कि सबसे कम लिटरेट स्टेट कौन सा है पुरुस भी है महिला भी हरकुल जनसंख्या भी सबसे ज़्यादा साक्षर आपको देखने को मिलेगा आगे बढ़ेंगे 2011 की जनकन्ना में बिहार की अनुमानित आबादी जनसंख्यां जिसे आप समझ लो कितनी थी तो देखे 10 कडोर जो है बिहार की आवादी थी अगर इसी तरह महराश्टा की मैं बात करू नंबर टॉप 3 की बात कर रहा हूँ तो महराश्टा दूसरे नमर पर है महराश्टा की जनसंख्या आपको मिलेगी 11 कडोर ठीक है और अगर मैं मैं 722 1 की बात करू में सरवाधिक जनसंख्या वाला राजी कौन सा है सबसे अधिक जनसंख्या किस राजी में है जहां पे 20 कड़ूर लोग रहते हैं अब भी मैंने तुरंत आप लोगों को बताया सबसे ज्यादा जनसंख्या आपको कहां मिलेगी UP में option ए ही आपका सही जवाब हो जाएगा दूसरे नमर पे मारास्ट्र है और तीसरे नमर पे आपको भीहर मिलेगा मैं आपको पहले भी ये बात हैं बता चुका हूँ फिलाल इसका जो सही आंसर है option A इसका सही जवाब हो जाएगा चलिए आगे बढ़ेंगे 2011 की जनगन्ना के अनुसार भारत का दूसरा सरवाधिक आवादी वाला राजी कौन सा है मैंने आपको बता दिया पहले नमर पे UP है फिर से रिवाइज करा देता हूँ दूसरे नमर पे आपको महरास्टा दिखेगा तीसरे नमर पे आपको बिहार देखने को मिलेगा ठीक है ओल राइट चलिए यानि कि इसका सही जवाब है दूसरा पूछा गया है तो दूसरा महरास्टा होगा ये आपका सही जवाब होगा चलिए आगे बढ़ते हैं, नेस्ट कोशन इस भारत की जनसंख्या घनत हो, देखिए, एक स्क्वाइर कीलो मेटर में, यानि कि एक जो मेटर स्क्वाइर है एरिया, इस एरिया में कितने लोग रहते हैं, इससे जो हम लोग पता कर पाते हैं, लेकिन अगर जनसंख्या को नाप उसे कैप्चर करते हैं, तो भारत की अगर मैं बात करूँ, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत बढ़ा ही है, बिहार की सबसे ज़्यादा है, आगे भी हम लोग कोशन को डिसकस करेंगे, निरंतर जो है, यहाँ पर जनसंख्या बढ़ रही है, जमीन तो बढ़ नहीं र रहा है, तो भारत की जमीन तो उतनी ही है, जितनी पहले थी, लेकिन लोग यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है, बढ़ते जारें जनसंख्या बढ़ती जारी है, ठीक है, चलिए, यानि कि इसका सही जवाब क्या जाएगा, option number A is the right answer, अगले कोशन के लोग बढ़ते हैं, र जवाब हो जाएगा, दोहचार सत्तर में जो है, भारत की जनसंख्या अस्तीर होने वाली है, डीस का सही जवाब हो जाएगा, चलिए, अगले कोशन के लोग बढ़ लेते हैं, दोहजार 11 की जनगना के अनुसार, भारत में सहरों में रहने वाले लोगों की कुल संख्या कित यह सहरों में जनसंख्या रहती है, और ग्रामों में 68.8%, तो अगर आप इसे कनवर्ड करोगे, तो इसका सही जवाब जाएगा, 37 कडोर is the right answer, एको जो है, आप क्या करोगे, I mean, कलर करोगे, OEMR में, अगर ऑनलाइन हो तो एको आपको टिक करना है, अगले कोशन के लोग की बात की जा रहे है, लिडरिसी की बात की जा रहे है, तो दूसरे नमर पे आपको कौन देखने को मिलेगा, मिजोरम, option B, आपका, A जो है, आपका क्या है, सही जवाब हो जाएगा, मिजोरम जो है, आपको सबसे नमर पे मिलेगा, नमर वान पे केरला है, जनसंख्या आकलन report प्रदेशित करती है कि भारत विसु का सबसे युवा देश है 2020 में भारतियों की average age यानि कि जो औसत उम्र है उम्र जो है वो कितनी हो जाएगी यह आप से पूछा गया है age के बारे में आप से पूछा जा रहा है average age के बारे में तो देखिए 29 साल यानि कि लगबग जो भारत की पूरी आवादी है वो 29 साल की हो जाएगी बट जब तक नहीं जन गन गन नहीं आएगी तब तक तो कुछ कहा ही नहीं जा सकता है आवादी की विर्धी दर को कहने का क्या मतलब है इसका क्या मतलब होता है तो देखिए जितने व्यक्ति पैदा हुए और जितने व्यक्ति मरे हैं उनके बीच का अंतर को ही विर्धी दर हम लोग कहते हैं आगे बढ़ेंगे किस राज में महिला साखचर्ता दर सबसे अधिक है दूसरे नमर पे आपको कौन देखने को मिलेगा केरला केरला इस दा राइट आंसर होगा पहले नमर पे लेकिन आपसे यहाँ पे पूछ दिया गया सबसे अधिक तो केरला इसका सही जवाब है लेकिन दूसरे नमर पे अभी हम लोगों ने वो question भी पड़ा है फिर से गवार recap कर लेते हैं मिजोरम इजदा राइट आंसर दूसरी नमर पे आपको कौन मिलेगा मिजो सेकेंड मिजो वन केरला भारत में जनसंख्या घनत की परिभासा की जाती है कैसे हम लोग परिभासा देखते हैं तो मैंने आपको क्या बताए था कि एक स्क्वाइर किलो मिटर में जि बिहार में मैंने आपको ये पहले भी कोशन करा दिया था भी इसका सही जबाब हो जाएगा आगे बढ़ेंगे अगले कोशन की ओर 2011 के अंतिम जन गन्ना परिनाम के अनुसर भारत में जन घनत क्या है यानि कि एक स्क्वाइर किलो मेटर है उसमें कितने लोग रहते हैं तो जन संख्या घनतों सबसे कम है यानि कि लेंड यहाँ पर ज्यादा है लोग यहाँ पर कम है तो अरुनाचल परदेश इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्सन नंबर C आगे बढ़ते हैं 2011 के अनुसर देश में सबसे अधिक घनतों निमलिखित में से किस ने दर्ज किया है इसका सही जवाब हो जाएगा देलिज दा राइट आंसर अगले कोशन के और में लोग बढ़ेंगे भारत की जनगन्ना में रिनात्मक विरुधी दर किस दसक में दर्ज की गई है कौन से दसक में भारत की जनसंख्या गिरती हुई आपको दिखाई पड़ेगी तो बहुत स सही जवाब क्या हो जाएगा ऑप्शन 1911 से लेकर 1921 में जो है हम लोगों की जनसंख्या में कमी आई थी 20 का क्या होगा सही जवाब हो जाएगा चलिए आगे बढ़ेंगे अगले कोशन की और नेक्ट कोशन आपके सामने ये रहा नियूनतम इस्तरी प्रुसनुपात वाले भारती राज की पहचान करें तो देखें ये जो आंसर होगा वो हो जाएगा हरियाना आपको पता ही है हरियाना में महिलाओं की संख्या सबसे ज़्यादा कम आपको देखने को मिलती है तो इसका सही जवाब क्या होगा हरियाना ही है जहां पे सेक्स रेसियो जो है बहुत न बताया था 31.2% जो है मैंने किसकी बताया थी वो आपको मैंने ग्रामिन जन संख्या बताया थी तो देखिए इसका जो एप्रॉक्समेटली मैथमेटिक्स वाले समझते होंगे एप्रॉक्स ले लिया गया है 70% तो C इसका क्या होगा सही जवाब हो जाएगा हर बढ़ाने की ब इसका सही जवाब हो जाएगा सिक्किम सबसे ज्यादा आइमीन जो सबसे कम जनसंख्या है वो आपको सिक्किम में देखने को मिलता है डीस का सही जवाब होगा आगे बढ़ेंगे 2011 की जनगन्ना के आकडों के अनुसार निमलिकित में से कौन सा कथन सही नहीं है नेगेटिव वाला चुन्ना है समग्रजन संक साक्षरता दर बढ़ी है बिल्कुल सही बात है हम लोगों की साक्षरता दर बढ़ी है केरल की साक्षरता दर सबसे अधिक है बिल्कुल सही बात है बिहार की साक्षरता दर सबसे कम है बिल्कुल ये भी सही है साक्षरताओं की विर्दी में पूरुसों की संख् महिलाओं से अधिक है यानि कि ये बोला जा रहा कि पूरुस ज़्यादा साक्षर हो रहा है महिलाओं कम हो रही है यही यहाँ पे रॉंग स्टेटमेंट है लेकिन आपसे रॉंग स्टेटमेंट ही पूछा गया है तो D के साथ आपको जाना था अब मैं आपको समझा देता हूँ देखिए 10 करोर लोग जो है मेल यानि की पूरुस जो है आगे बढ़े है इनकी साक्षरता दर बढ़ी है लेकिन महिलाओं में 11 करोर फिमेल में 11 करोर बढ़ी है इसलिए आप का आंसर क्या होगा D हो जाएगा आगे बढ़ते हैं 2011 की जनगन्ना की अनुसार निमलिकित राज्यों में किस राज्य में इस्तरी और पूरुस साक्षरता में सबसे अधिक अंतराल है गैप तो देखिए जनगन्ना की अनुसार किस राज्य में आप लिखोगे और इसका अंसर लिखोगे ठीक है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों रिष्तेदारों सहलियों तक सेर करें इसे लाइक करें और अगर आपको इसी तरह से रैपिड रिविजन करना है तो नीचे कमेंट करके रैपिड लिखिएगा ताकि जल्दी जल्दी जो है टॉपिक पे वीडियो बनाए जा सके एक्जाम के पॉंट अव व्यू से आप जो इसे से चेस कर पाऊ थैंक यू सो मच पर वाचिन इस वीडियो आप अ कुड टे